सबसे पहले इस टाइटल को समझते हैं, by the book. By the book का मतलब होता है रूल्स को स्ट्रिक्टली फॉलो करना, अकॉर्डिंग टू द रूल्स। अब यहाँ हम बात करने वाले हैं ओबीसी रिजर्वेशन के संबंध में, तो देखते हैं। Reservations should serve a development purpose, कि जो आरक्षण दिए जाते हैं किसी भी फील्ड में ये काम आने चाहिए। किस काम आने चाहिए रिजर्वेशन? डेवलपमेंट पर्पस के लिए, यानी कि विकास के उद्देश्य के लिए रिजर्वेशन काम आने चाहिए। And not be a weapon, यानी कि ये जो आरक्षण है हथियार नहीं होना चाहिए। ऑफ डिवाइसिवनेस, डिवाइसिवनेस का मतलब है कि भाई विभाजन के लिए, बांटने के लिए, यानी कि जो आरक्षण है उसे लोगों को बांटने के लिए हथियार के रूप में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रिजर्वेशन जो है उसका प्रयोग लोगों के विकास के लिए करना चाहिए। The Supreme Court has allowed Madhya Pradesh to implement 14% reservations for OBC, other backward classes, कि सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश को ये अलाउ किया है, इम्प्लीमेंट का मतलब है लागू करना, कि 14% आरक्षण जो है वो लागू किया जाए ओबीसी के लिए। एंड नोटिफाई, नोटिफाई करना है ना, नोटिफिकेशन जारी करना, विज्ञप्ति जारी करना। And notify the elections for nearly 23,263 local bodies within 2 weeks. और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मध्य प्रदेश को कहा गया है कि भाई जो है आप विज्ञप्ति जारी करो चुनावों के लिए। चुनाव किस चीज़ के लिए? नियरली 23,263 लोकल बॉडीज़, कि ये जो क्षेत्रीय निकाय होते हैं ना उनके लिए 2 सप्ताह के भीतर भीतर जो है आप चुनाव की विज्ञप्ति जारी करो, जो क्षेत्रीय चुनाव होते हैं उनके लिए। The court had on May 10 ordered, Supreme Court की तरफ से 10 मई को ये ऑर्डर दिया गया था, ordered the state Madhya Pradesh को टू प्रोसीड विथ, प्रोसीड का मतलब है किसी काम को आगे बढ़ाना, जारी रखना, to proceed with the elections without OBC quotas. तो 10 मई को कोर्ट की तरफ से मध्य प्रदेश को ये कहा गया था कि भाई मध्य प्रदेश क्या करे, चुनाव करवाए, ये जो क्षेत्रीय निकाय के चुनाव होते हैं उन चुनावों को करवाए विदाउट ओबीसी कोटास, है ना, बिना ओबीसी कोटा के।
The court has since then reassured itself, court ने तब से अपने आप को इस बात के प्रति जो है पुनः आश्वस्त किया है कि the state has met the triple test criteria it had established in 2010 for OBC reservation. Reservation के मामले में एक ट्रिपल टेस्ट जो है वो निर्धारित किया था सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई आप अगर रिजर्वेशन देते हो तो ये तीन बातें हैं, इन तीन बातों को फॉलो करना ज़रूरी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को देखा है, has met the triple test criteria, यानी कि ट्रिपल टेस्ट के अंतर्गत जो भी कंडीशंस निर्धारित की गई हैं वे उन कंडीशंस को फॉलो किया गया है या नहीं किया गया है, ये बात कोर्ट ने देखी है। और ये ट्रिपल टेस्ट कब निर्धारित किए गए थे? 2010 में, for OBC reservations in local bodies, कि ये जो क्षेत्रीय चुनाव होते हैं, जैसे कि पंचायत के चुनाव हैं, तो ये जो क्षेत्रीय चुनाव होते हैं, इन चुनावों में ओबीसी के लिए कितना रिजर्वेशन रखा जाए, इस मामले में कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए थे, या आप कह सकते हो ट्रिपल टेस्ट जो है जारी किया गया था कि भाई इन इन बातों का आपको जो है ध्यान रखना है। तो इनको कितना फॉलो किया गया या नहीं किया गया, इस बात को कोर्ट ने देखा। A commission that undertook contemporaneous, a commission that undertook contemporaneous, है ना, कि एक आयोग जो था अंडरटुक, अंडरटुक का मतलब है कि भाई आप इस चीज़ को अपनी जिम्मेदारी के रूप में लेते हो, है ना। तो क्या किया इस कमीशन ने, that took, that undertook contemporary, contemporaneous, है ना, इसका मतलब होता है occurring at the same period of time, एक ही समय पे घटित होना। एम्पेरिकल इंक्वायरी, एम्पेरिकल इंक्वायरी का, एम्पेरिकल का मतलब होता है बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन, कि भाई आप किसी चीज़ को ऑब्जर्व करते हो उस आधार पे ना। Empirical inquiry into the nature and implications of the backwardness in the context of local bodies. तो क्या था कि एक आयोग था, उस आयोग ने क्या किया, एक प्रैक्टिकल जांच की, यानी कि उस आयोग ने ऑब्जर्व किया और जांच की कि भाई प्रकृति, into the nature and implications, implications का मतलब है कॉन्सिक्वेंसेस, प्रभाव, of the backwardness in the context of local bodies, कि लोकल बॉडीज़ के संबंध में कि भाई अगर हम आरक्षण देते हैं तो उसकी प्रकृति क्या होनी चाहिए, उसके प्रभाव क्या होंगे, इन चीज़ों का जो है अध्ययन किया गया कमीशन के द्वारा।
Breakup of the reservation local body wise, breakup का मतलब है तोड़ना, कि भाई जैसे इतनी सीट है तो इतनी सीट को किस तरह से डिवाइड किया जाए, उनका ब्रेकअप करना। Breakup of the reservation local body wise, यानी कि क्षेत्रीय निकायों के हिसाब से जो भी सीट्स अवेलेबल है उनका ब्रेकअप करना। इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया गया। And adherence to the 50% ceiling on quotas. तो देखो ये वो तीन कंडीशंस है, ये वो ट्रिपल, ट्रिपल टेस्ट है जिनका ध्यान रखना है कि भाई आपको पहली चीज़ तो ये निर्धारित करनी है कि आपको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है ठीक तरीके से कि भाई आप आरक्षण देना चाह रहे हो तो वहाँ आपको देखना है कि भाई कितना बैकवर्डनेस है क्षेत्र में, उसके प्रभाव क्या हैं। इसके अलावा दूसरी बात आपको क्या करनी है, जो रिजर्वेशन आप देना चाह रहे हो है ना, उसका ब्रेकअप करना है। इसके अलावा एडहेरेंस टू, ध्यान देना ये जो एडेयर है ना, इस एडेयर का मतलब होता है किसी चीज़ का पालन करना, किसी चीज़ को फॉलो करना। इसके बाद में हम लगाते हैं to preposition. The 50% ceiling, ceiling का मतलब है अपर लिमिट ऑन कोटा, कि भाई जो भी सीट्स आरक्षित की जाती हैं तो जो आरक्षण है आपका वो मैक्सिमम 50% तक हो सकता है, 50% से अधिक आरक्षण नहीं होना चाहिए। तो ये तीन टेस्ट थे, इनको फॉलो करना जरूरी है। Madhya Pradesh had already provided for reservation for women, कि मध्य प्रदेश जो था उसने पहले से ही महिलाओं को जो है आरक्षण दे दिया था। बिसाइड्स का मतलब है के अलावा, के अतिरिक्त। Scheduled caste and scheduled tribes, की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति को आरक्षण देने के अलावा मध्य प्रदेश ने महिलाओं को भी आरक्षण दे दिया था। And its proposed quota for OBCs is 14%, और मध्य प्रदेश का जो प्रस्तावित कोटा है ओबीसी के लिए वो है 14%। To keep the aggregate, aggregate का मतलब होता है लगभग, टोटल, बोलते हैं ना कि भाई एग्रीगेट तो एक लगभग या एक लगभग total. To keep the aggregate within the 15% ceiling का मतलब है लिमिट, आपकी जो एक्सट्रीम लिमिट है, अपर लिमिट है। तो आरक्षण की जो लिमिट है उसको 50% तक रखने के लिए मध्य प्रदेश ने क्या किया है कि भाई वह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिलाओं को पहले ही आरक्षण दे चुका है। तो अब जो उसके पास कोटा बचा हुआ था वो था 14%, तो उसने 14% जो है देने का निश्चय किया ओबीसी के लिए। द स्टेट हैज़ कन्विंस, देखो कन्विंस का मतलब होता है कि भाई आप किसी को राजी कर लेते हो, है ना, आपकी जो बात है उस बात से आप दूसरे को सहमत करा लेते हो। The state has convince the court that it had indeed met the triple test. तो राज्य की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को ये बात कही गई है कि मध्य प्रदेश ने क्या किया है, वास्तव में जो ट्रिपल टेस्ट है उनको फॉलो किया है आरक्षण देने के दौरान। But the validity and accuracy, वैलिडिटी, कि भाई क्या ये चीज़ वैध है, एक्यूरेसी का मतलब है कितना सटीक आपने काम किया है। Of the commission report, commission की जो रिपोर्ट है उसकी वैलिडिटी और उसकी एक्यूरेसी जो है उसको चेक करना। Remain open to further judicial scrutiny, यानी कि कमीशन ने जो कुछ भी अपनी रिपोर्ट दी है ये रिपोर्ट बिल्कुल ओपन है, यानी कि इस रिपोर्ट का अभी और फर्दर का मतलब है और ऐड करना किसी मुद्दे के बारे में, फर्दर का मतलब है और ज़्यादा, एडिशनल। फर्दर जुडिशियल स्क्रूटनी का मतलब है बारीकी से जांच करना। तो कुल मिला के न्यायिक जांच के लिए कमीशन की रिपोर्ट ओपन है, यानी कि न्यायतंत्र के द्वारा ये जो कमीशन की रिपोर्ट है इसकी जांच की जा सकती है। The Madhya Pradesh government and the BJP have welcomed the order which they publicise as their success, कि मध्य प्रदेश ने और बीजेपी पार्टी ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का स्वागत किया है। विच दे पब्लिसाइज, पब्लिसाइज का मतलब है इसका प्रचार करना, और जो बीजेपी और ख़ास करके जो भारतीय जनता पार्टी की सरकारें मध्य प्रदेश में, वे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इस रूप में जो है पब्लिसाइज करते हैं कि भाई ये उनकी सफलता है। द ऑपोजिशन कांग्रेस, जो विपक्ष कांग्रेस है, हैज सेड, उसने क्या कहा है, ओबीसीज डिजर्व 27% रिजर्वेशन। उन्होंने कहा है, विपक्ष की, विपक्ष कांग्रेस की तरफ से ये बात कही गई है कि ओबीसी जो है वे 27% आरक्षण डिजर्व करते हैं, यानी कि वे 27% आरक्षण के हकदार हैं। And blames the BJP government, और विपक्ष ने, ब्लेम का मतलब है दोष लगाना, और विपक्ष ने बीजेपी सरकार पे दोष लगाया है फॉर इट्स फेलियर, कि बीजेपी सरकार फेल रही है, असफल रही है, to impress upon the court on the quantum. देखो, to impress upon, impress upon का मतलब होता है कि to make someone understand the importance of something, कि आप किसी को किसी चीज़ का महत्व समझाते हो, आप किसी को किसी चीज़ की वैल्यू समझाते हो। तो विपक्ष यानी कि कांग्रेस ने क्या कहा है कि बीजेपी जो है वह कोर्ट को ठीक तरह से समझा नहीं पाई इन आंकड़ों को, है ना, आरक्षण से संबंधित जो भी आंकड़े हैं ऑन द क्वांटम, है ना, कि भाई ये जो संख्या है आरक्षण की, इस संख्या को ठीक तरह से कोर्ट के सामने बीजेपी प्रस्तुत नहीं कर पाई। Madhya Pradesh and Odisha are also facing judicial scrutiny का मतलब होता है न्यायिक जांच of their plans for OBC reservation, कि मध्य प्रदेश और उड़ीसा जो हैं वे सामना कर रहे हैं किस बात का, न्यायिक जांच का, कि भाई मध्य प्रदेश और उड़ीसा में जो भी प्लान्स हैं उनके रिजर्वेशन को लेकर इन लोकल बॉडीज़ की ये जो क्षेत्रीय चुनाव हैं, इन क्षेत्रीय चुनावों में ओबीसी को कितना रिजर्वेशन दिया जाए, इस संबंध में न्यायिक जांच का सामना कर रहे हैं मध्य प्रदेश और Orissa. And this remains a controversial question, और यह एक विवादास्पद प्रश्न बना हुआ है, कंट्रोवर्शियल विवादास्पद प्रश्न बना हुआ है, on which the law is still evolving, जिसके ऊपर यानी कि ये जो सवाल है ना कि जो लोकल बॉडीज़ है उनमें ओबीसी को कितना रिजर्वेशन दिया जाए, ये एक विवादास्पद प्रश्न बना हुआ है और इसके संबंध में जो कानून है वो अभी भी विकसित हो रहा है। इवॉल्व, इवॉल्व का मतलब है निकलता जा रहा है, विकसित होता जा रहा है। एंड पब्लिक ओपिनियन, और जो आम जनता की जो राय है, पब्लिक का जो ओपिनियन है, पब्लिक के जो विचार है, इज फ्रैक्शियस। देखो फ्रैक्शियस होने का मतलब है हार्ड टू मैनेज, जिसको आप मैनेज ना कर सको, है ना, जो कंट्रोल के बाहर है, यानी कि लोगों के जो विचार हैं इस संबंध में वे काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल है, उनको मैनेज करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है। द कोर्ट हैज़ हेल्ड, अदालत ने इस बात को मेंटेन किया है, दैट द क्राइटेरिया, कि भाई जो क्राइटेरिया निर्धारित किया है आपने for reservation in jobs and women, यानी कि नौकरियों में और शिक्षा में आरक्षण के लिए जो मापदंड निर्धारित किए गए हैं वे सोशल और एजुकेशनल बैकवर्डनेस को ध्यान में रखकर किए गए हैं कि कोई समुदाय जो है सामाजिक रूप से और शैक्षणिक रूप से कितना पिछड़ा हुआ है, इस बात को ध्यान में रखकर हमने जॉब और एजुकेशन में आरक्षण के मापदंड तय किए हैं। कोर्ट ने कहा है कि ये जो मापदंड हमने तय किए हैं नीड नॉट बी अप्लाइड, इन मापदंडों को अप्लाई करना जरूरी नहीं है for reservation in local bodies, कि ये जो क्षेत्रीय चुनाव होते हैं, जो हमारे क्षेत्रीय निकाय हैं, उन लोकल बॉडीज़ में भी रिजर्वेशन के सेम नियमों को लागू करना जरूरी नहीं है। Backwardness to be established for political reservation, backwardness पिछड़ापन, टू बी इस्टेब्लिश्ड जिसको कि स्थापित किया जाना है, फॉर पॉलिटिकल रिजर्वेशन कि राजनीतिक रूप से कितना आरक्षण दिया जाए, can be of a different nature. Court की तरफ से ये बात कही गई है कि भाई जो राजनीतिक आरक्षण देने की बात आती है तो उसके लिए पिछड़ापन किस तरह से निर्धारित किया जाए उसका मापदंड अलग हो सकता है।
It had held, it had held, यहाँ इट आया है सुप्रीम कोर्ट के लिए, तो कोर्ट की तरफ से ये बात कही गई थी, इस बात को मेंटेन किया गया था कि उन्हीं मापदंडों को जो कि हमने शिक्षा के क्षेत्र में और नौकरी के क्षेत्र में लागू किए हैं पिछड़ेपन के संबंध में, उन्हीं मापदंडों को राजनीतिक रिजर्वेशन यानी कि ये जो चुनाव होते हैं वहाँ पर देने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए आप जो है अलग मापदंड निर्मित कर सकते हो। OBCs collectively form more than half the population of India. Collectively सामूहिक रूप से कि अगर हम ओबीसी की बात करें तो आधी से ज़्यादा जनता जो देश की है वह ओबीसी के अंतर्गत आती है। एंड मैनी कम्युनिटीज़, और कई समुदाय जो हैं want to be included in the category, कई समुदाय जो हैं वो इस बात को चाहते हैं कि उन्हें ओबीसी कैटेगरी में शामिल किया जाए। The politics of the country is largely litigated. देखो लिटिगेट का मतलब होता है मुकदमेबाजी। अमंग दिस सेगमेंट, सेगमेंट का मतलब होता है वर्ग, तबका, समुदाय, कि the politics of the country is largely litigated among this segment, यानी कि इस सेगमेंट की अगर हम बात करें ओबीसी की, तो इसको लेकर इस सेगमेंट में जो है काफ़ी ज़्यादा हमें मुकदमेबाजी, काफ़ी ज़्यादा राजनीति देखने को मिलती है। And suggestions and demands are raise, raise का मतलब है उठाना, जैसे किसी मुद्दे को उठाना। एंड सजेशंस एंड डिमांड्स, तो कई तरह के सुझाव दिए जाते हैं, कई तरह की मांग की जाती है, मांग उठाई जाती है ऑन अ रेगुलर बेसिस, यानी कि नियमित अंतराल पर ये जो ओबीसी का आरक्षण से संबंधित मुद्दा है इसको लेकर कई तरह की मांग और कई तरह के सुझाव दिए जाते हैं। देयर इज डिमांड, इस तरह की भी डिमांड देखने को मिलती है for removing the 50% ceiling on quota. Ceiling का मतलब है लिमिट, कि आरक्षण से संबंधित जो 50% की लिमिट है, यानी कि आरक्षण आप दे सकते हो लेकिन 50% की लिमिट आरक्षण देते वक्त क्रॉस नहीं होनी चाहिए। तो ये मांग भी हमें देखने को मिलती है कि भाई ये जो 50% की सीलिंग हमने निर्धारित की है आरक्षण में, इसको हटाया जाए। अ कास्ट बेस्ड सेंसस, जाति आधारित जनगणना, सेंसस का मतलब होता है जनगणना, दैट द सेंटर इज अपोजिंग, कि केंद्र सरकार जाति आधारित जनगणना का विरोध कर रहा है। बट क्लेमोर, क्लेमोर का मतलब होता है शोर शराबा, फॉर विच इज ग्रोइंग, लेकिन जाति आधारित जो जनगणना है इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा देखने को मिल रहा है देश भर में। And reservation in the private sector, और इस बात की भी मांग हमें देखने को मिलती है कि जो निजी क्षेत्र हैं उसमें भी रिजर्वेशन के नियम जो है लागू किए जाएं।
वाइल जबकि quotas have proven to be an effective instrument, कि ये जो सीट निर्धारित की जाती है, आरक्षण दिया जाता है, ये जो आरक्षण है साबित हुए हैं एक प्रभावकारी उपाय। ऑफ एम्पावरमेंट का मतलब है सशक्तिकरण, एंड जस्टिस न्याय, यानी कि आरक्षण जो है लोगों को जस्टिस देने में, उनको सशक्त बनाने में बहुत ही प्रभावी उपाय साबित हुए हैं। लेकिन साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स अराउंड देम, लेकिन आरक्षण के चारों ओर जो प्रतियोगी राजनीति, राजनीति हमें देखने को मिलती है, ये अक्सर कारण बनती है। लीड का मतलब होता है कारण बनना। Often leads to a paralysis. देखो पैरालिसिस का एक सामान्य मतलब होता है लकवा मार जाए किसी को, है ना, या paralysis of politics and governance. लेकिन हम क्या देखते हैं कि आरक्षण के चारों ओर जो राजनीति घूमती है वो कारण बनती है। किस चीज़ का कारण बनती है? कि जो शासन है, गवर्नेंस है और जो पॉलिटिक्स है उसमें बहुत ज़्यादा रुकावट हमें देखने को मिलती है इस आरक्षण के मुद्दे को लेकर। पैरालिसिस का मतलब है कि भाई कोई चीज़ पूरी तरीके से हैम्पर हो गई, उसमें बहुत ही पूरी तरीके से वो ठप हो गई, रुकावट आ गई, जैसे मानो उसको लकवा मार गया हो। तो पॉलिटिक्स में और गवर्नेंस में बहुत ज़्यादा बाधा जो है वो देखने को मिलती है हमें इस आरक्षण के मुद्दे के कारण। Making the reservation regime fair, regime का मतलब है शासन व्यवस्था, फेयर का मतलब है निष्पक्ष, कि रिजर्वेशन, रिजर्वेशन से संबंधित जो व्यवस्था है उसको बिल्कुल निष्पक्ष बनाना। ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव का मतलब भी यही होता है, किसी चीज़ को आपने ऑब्जेक्टिव बना दिया, इसका मतलब है वो चीज़ बिल्कुल इम्पार्शियल है, अनबायस्ड, भेदभाव मुक्त। एंड एम्पेरिकल, एम्पेरिकल का मतलब है जो प्रैक्टिकल है, जो कि बिल्कुल प्रैग्मेटिक है, ऑब्जर्वेशन पे आधारित है, is a major governance challenge. तो एक बड़ा शासन व्यवस्था से संबंधित, यानी कि एक बड़ी जो शासन व्यवस्था से जुड़ी हुई चुनौती हमारे सामने है वो ये है कि जो रिजर्वेशन व्यवस्था है उसे बिल्कुल निष्पक्ष बनाया जाए। And the court's attempts in that direction is welcome, और कोर्ट की तरफ से इस दिशा में जो प्रयास किए गए हैं वे स्वागतपूर्ण हैं। Political parties and governments must act in tandem with, देखो टेंडम, इन टेंडम विथ का मतलब होता है साथ में काम करना। जुडिशरी का मतलब है न्यायपालिका, कि जो राजनीतिक पार्टीज हैं, इसके अलावा जो सरकारें हैं, इनको न्यायपालिका के साथ में मिलकर काम करना चाहिए, सो that ताकि रिजर्वेशन प्रोग्राम्स, ताकि आरक्षण से संबंधित जो भी प्रोग्राम्स हैं डू नॉट टर्न डिवाइसिव, ये प्रोग्राम्स लोगों को बांटने वाले न बन जाएं। बट सर्व, सर्व का मतलब है काम में आना, अ डेवलपमेंट पर्पस, बल ये आरक्षण से संबंधित जो प्रोग्राम है ये विकास का जो हमारा उद्देश्य है उस उद्देश्य को पूरा करें, न कि आरक्षण से संबंधित प्रोग्राम जो हैं वे लोगों को बांटने वाले साबित हों। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ और जो विभिन्न सरकारें हैं वे न्यायपालिका के साथ मिलकर काम करें।